Gujarat में कुदरत का कोहराम जारी है। भारी बारिश के चलते पिछले पांच दिन से लोग त्राही त्राही कर रहे हैं। Gujarat के 18 जिलों में इस वक्त हालात खराब हैं। बारिश और बाढ़ से मरने वालों की संख्या 32 पहुंच गई है। ग्यारह बारिश का 11 जिलों में बारिश का रेड अलर्ट भी जारी किया गया है, जबकि 22 जिलों में बारिश का yellow alert जारी हुआ है। तबाही का आलम यह है कि Gujarat में सेना को उतारना पड़ा। राज्य के नौ सौ उनतालीस स्टेट हाईवे, नेशनल हाईवे और दूसरी सड़कें ठप हैं। शहर शहर सैलाब से मची तबाही का भयावह मंजर नजर आ रहा है। आ, मौसम विभाग ने अगले पांच दिन तक भारी बारिश तक आ, बारिश का हाई अलर्ट भी जारी कर दिया है। और ये देखिए किस तरीके से लोगों का रेस्क्यू किया जा रहा है। इसकी एक तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, जहां पर हेलीकॉप्टर के माध्यम से लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने की जद्दोजहद की जा रही है। और इस दौरान ग्रामीण क्षेत्र सबसे ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं, जिनका घरों से निकलना मुश्किल हो गया है। और ये देखिए आसमान से जो तस्वीर देखेंगे तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी परेशानी इस दौरान लोगों को उठानी पड़ रही है। इंदौर में तीन इमली फ्लाईओवर का एक हिस्सा धंस गया। फ्लाईओवर की गुणवत्ता पर फिर सवाल उठे हैं। नौ साल पहले अड़तीस करोड़ पंचानवे लाख रुपए की लागत से फ्लाईओवर का निर्माण किया गया था। फ्लाईओवर का एक हिस्सा दो हज़ार चौदह में गिरा था और इसमें कई लोगों को गंभीर चोट आई थी। नगर निगम और पीडब्ल्यूडी दोनों ही ब्रिज के मेंटेनेंस को लेकर पल्ला झाड़ रहे हैं, क्योंकि इस पुल का कोई मालिक नहीं है। पीडब्ल्यूडी का कहना है कि उसने पत्र लिखकर ब्रिज नगर निगम को सौंप दिया था, जबकि निगम अफसरों का कहना है कि ब्रिज ऐसे हैंडओवर नहीं होता, एक चिट्ठी लिख देने से ब्रिज निगम का नहीं हो जाता। दोनों विभागों के झगड़े में ब्रिज की मरम्मत नहीं हो रही है। बीजेपी विधायक महेंद्र हार्डिया ने कहा कि पीडब्ल्यूडी को ब्रिज का मेंटेनेंस करना चाहिए और नगर निगम को इसकी जिम्मेदारी सौंपनी चाहिए। पीडब्ल्यूडी और नगर निगम के झगड़े में आम लोग परेशान हो रहे हैं।
देखिए, बात सत्य है कि उस ब्रिज का एक हिस्सा जब उसका ब्रिज का निर्माण हो रहा था उस समय गिर गया था। उस समय भी अधिकारियों को जो इसके लिए जवाबदार थे उनको इस पे गहनता से विचार करना चाहिए कि ये ब्रिज भविष्य के लिए सुरक्षित है कि नहीं है, वो प्रिकॉशन उनको पहले से लेना चाहिए। अब जो कि एक हिस्सा उसका फिर से क्षतिग्रस्त हो गया है तो नगर निगम पीडब्ल्यूडी पे जवाबदारी डाले, पीडब्ल्यूडी नगर निगम पे जवाबदारी डाले, ये इसको मैं ठीक नहीं मानता।
नहीं, इसको ठीक करना चाहिए जल्दी से जल्दी, जो भी विभाग करना चाहता है।
हाँ, नहीं तो?
नहीं तो और नुकसान हो जाएगा, कुछ हादसा हो सकता है, ज़्यादा बड़ा भी हो सकता है।
हम्म।
अरे बहुत डर लगता है। पहले भी एक बार ब्रिज गिर गिर चुका है तो लोग बाग उनकी जानें मरते मरते बचे हैं बिल्कुल। और अभी तो ऐसा लग रहा है क्या मानो उसमें हल्की सी दरार भी पड़ रही है।
अड़तीस करोड़ पंचानवे लाख यानी उनतालीस करोड़ रुपए की लागत से 9 साल पहले तीन इमली फ्लाईओवर ब्रिज बनकर तैयार हुई थी। ये सिक्स लेन फ्लाईओवर है, तीन लेन जाने के लिए और तीन लेन आने के लिए। जब सिक्स लेन फ्लाईओवर बनकर तैयार हुई थी तो कहा गया था ये सबसे मजबूत ब्रिज है, सबसे क्वालिटी के ब्रिज होने वाला है, सबसे बेहतर ये ब्रिज बनाने का दावा किया गया था। दावा किया गया था ये ब्रिज 90 साल तक टिकी रहेगी, 90 साल टिकाऊ ब्रिज का दावा किया गया था। 2015 में ब्रिज बनकर तैयार हुई, यानी 9 साल हुए। अब 9 साल में इस ब्रिज के क्या हाल है वो तस्वीर मैं आपको दिखा देता हूँ। इन 9 साल में नट बोल्ट, सड़क, पिलर और रेलिंग सब कुछ उखड़ चुके हैं। ये तस्वीर है, दरारें पड़ चुकी हैं। ये आप तस्वीर देखिए, इस ब्रिज को कवर्ड करने वाला ये आप देख सकते हैं कि इधर का डिवाइडर है कि लोग उस साइड गिरे नहीं, कभी कोई गाड़ी टकराए तो गाड़ी नीचे नहीं जाए। लेकिन अब इसके हाल देख सकते हैं आप। दूसरी तरफ ये रेलिंग है और रेलिंग के जो नट बोल्ट हैं वो आपको नज़र नहीं आएंगे। यानी अब ये जो रेलिंग है, रेलिंग के नीचे नट बोल्ट नहीं है, यानी जो हिस्सा है ये बिल्कुल इससे अलग हो चुका है और ये हिस्सा कभी भी नीचे की तरफ गिर सकता है। और ये सड़क की तस्वीर दिखा रहा हूँ आपको, ये ब्रिज के ऊपर का हिस्सा दिखा रहा हूँ जो पूरी तरीके से डैमेज हो चुका है। पीडब्ल्यूडी, नगर निगम दोनों पल्ला झाड़ चुके हैं और आम जनता इस फ्लाईओवर से निकल रही है और जिसमें कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है।